हेलो एवरिवन, वेलकम टू माई चैनल, आज हम बनाने जारें, स्टेर फ्राइव पास्ता, वेजिटेबल पास्ता बनाएंगे, केंट आटा मेकर में तो चलिए शुरू करते हैं, बनाना से पहलें, केंट आटा मेकर को स्टार्ट करेंगे आप सुन सकते हैं, बीप की आवाज आई, अब हम मेनू में जाएंगे, 19 पे सेट करेंगे स्टेर फ्राइव, अब हम इसे स्टार्ट कर देंगे, और 10 मिनट के लिए प्री हीट इसको होने देंगे ब्रोकली को हम 2 मिनट के लिए बॉयल कर लेते हैं, हमने केंट आटा मेकर को प्री हीट कर दिया था, प्री हीट का कोई आप्शन नहीं है, बट हमने स्टेर फ्राइव में जाके 10 मिनट के लिए प्री हीट किया अब हम इसको stop कर देंगे, mince पूरा clear कर देंगे, आप देख सकते हैं, पूरा clear हो गया है, अब हम इसे open करेंगे, यह बिल्कुल बहुत ही जादा गरम है, अब हम इसमें डालेंगे oil, 2 टेबल स्पून के आसपास, आप कोई भी oil यूज़ कर सकते हैं, अब हम फिर से इसे on कर कर देंगे, menu में जाएंगे, और 19 पे, 19 option में आ गया, अब हम स्टार्ट कर देंगे, यह हमने कुछ कटी हुए सबजी आ लिए, इसमें हमने दोपली को 2 मिनट के लिए बॉयल कर दिया है, और सब को यूज़ कर लिया है, आप अपने पसंद के एक और इंग, कोई भी वेज़ेटेबल उसका यूज़ कर सकते हैं, अब हम इसमें डालेंगे अनियन, क्याइब फुली डालना है, यह गरम हो पिका है, चलाने का काम फुद करेगा यह, थोड़ सा वेट करेंगे, और अब हम इसी के साथ सारी वेज़ेटेबल डालेंगे, वन बाई वन करके, यह ह आप पैन में कर सकते हैं, पैन यकडाई में, अमने सारे वेज़ेटेबल को डाल दिया, इसी के साथ हम डालेंगे इसमें सॉल्ट, हाफ टीस्पून, यह तेस्ट के बादिंग आप यूज़ को सकते हैं, सॉल्ट को, और अदालेंगे चिली फ्लैक्स, टू पिंच, वोग ट और गेनो, हाफ टीस्पून, और थोड़ा सा ओल हम इसके उपर डाल देंगे, इस पास्ता डाल देंगे, पास्ता हमने बॉल कर लिया था, नाइट में ही, इसको बॉल करके प्रिज में रख दिया था, एर टाइप कंटेनर में, आप चाहें तो तुरंत बॉल करके तुरंत यूज़ कर सकते हैं, सारी चीज़े हमने डाल दिया केन टार्टा मेकर की बॉक्स में, अब हम इसे प्लोज कर देंगे, और इसे पपने देंगे, नहीं से स्टेर फ्राई होने देंगे, और जब यह बीप की आवाज आएगी, तब हम उपन करके देख लेंगे, सारी और सेम कॉंटिटी में हमने सोया सॉस डाला है, यह ऑप्शनल है, बट डालने के इसका टेस्ट और अच्छा लगीगा, अब हम इसे फिर से क्लोज कर देते हैं, सुन सकते हैं, बीप की आवाज आ रही है, 30 मिनिट इसके पूरे हो गए है, अब हम चेक कर लेते हैं पास्ता क सर्फ करेंगे, पास्ता को हमने सर्फ कर दिया, आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा पास्ता बन के रेडी हो गया है, हम इसमें थोड़ा सा गानिश के लिए हरी धन्या डाल देंगे, आप स्प्रिंग अनियन का भी यूज कर सकते हैं, लेजी कर्म गरम पास्ता बीना मे करेंगे, पर अगर आपको रेस्पी अच्छी लेगे तो प्लिस दू लाइक, शेर और सब्सक्राइब, और हाँ दोस्तों के साथ शेर करना ना भूलेगा, थैंक्स वर वाचिंग, शेयू सून इन अनधर वीडियो.